दोस्तों, हमारी लगभग सभी फसलों में इंसेक्ट का प्रकोप बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, जैसे कि थ्रिप्स है, माइट्स है, इल्ली, लट वगैरह। तो इन सबको कंट्रोल करने के लिए हम अच्छे से अच्छा insecticide यूज करते हैं। इसी सीरीज में आज मैं डिस्कस करूंगी emamectin benzoate insecticide के बारे में। यह कैसे वर्क करता है, कौन-कौन सी फसलों में काम में ले सकते हैं, परफेक्ट इसकी डोज क्या होती है। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिए। लाइव मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे इसके आप डोज तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप जो अभी प्रोडक्ट देख रहे हैं ये है जय लक्ष्मी इंडस्ट्रीज़ का Em Boss नाम से प्रोडक्ट आता है। इसका केमिकल कंपोजिशन है emamectin benzoate five percent S G form में आता है। एस जी यानी सोलेबल ग्रेनुअल फॉर्म में आते हैं, जो सेव आती हैं उस रूप में यह आता है। यह बहुत ही इफ़ेक्टिव नॉन सिस्टमिक insecticide है। और अगर फसलों की बात करें कि कौन-कौन सी फसलों में इसको उपयोग में ले सकते हैं, तो लगभग हमारी इस टाइम की सभी सब्जी वर्गीय फसलें जैसे कि गोभी है, बंद गोभी है, फूल गोभी, पत्ता गोभी, बैंगन है, टमाटर है, मिर्च है, भिंडी है, तरबूज, खरबूज, इन सब में इसका उपयोग में लिया जाता है। साथ ही हमारी रबी और खरीफ की फसलों में यूज में लिया जाता है, जैसे कि कपास है, सोयाबीन, मूंग, उड़द है आदि बहुत सारी फसलों में इसको उपयोग में ले सकते हैं। इनके साथ ही बागवानी की फसलों में भी जैसे अंगूर हैं और अभी बहुत ज़्यादा अटैक है इंसेक्ट का थाई एप्पल बेर में, तो उसमें भी यूज में ले सकते हैं, जिसका ऑलरेडी हमारा वीडियो आया था कि थाई एप्पल बेर में इसका कैसे स्प्रे करते हैं। अगर इंसेक्ट की बात करें कि यह कौन-कौन से इंसेक्ट को कंट्रोल करता है, तो फ्रूट बोरर, शूट बोरर, चाहे किसी भी फसल में हो, डायमंड बैक मॉथ, थ्रिप्स को भी यह बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है और उनके साथ साथ माइट्स को भी कंट्रोल करता है। यानी ऑलमोस्ट हमारी सभी प्रकार की लटें हैं, कीट हैं, थ्रिप्स हैं, माइट्स हैं, इन सबको कंट्रोल करता है। प्राइस की बात करें तो 250 ग्राम का पैकेट है जिसकी एमआरपी है बारह सौ रुपये और लगभग एक हज़ार के समथिंग मार्केट में अवेलेबल हो सकता है। दोस्तों, प्राइस थोड़ी अप डाउन हो सकती है। अगर इसकी परफेक्ट डोज की बात करें तो दोस्तों इसकी डोज है हाफ ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से घोल तैयार करना है, यानी एक ग्राम प्रति दो लीटर पानी में घोल तैयार करना है और फिर अपनी इस फसलों में स्प्रे करना है। सौ लीटर में अगर घोल तैयार कर रहे हैं तो पचास ग्राम emamectin benzoate को यूज करना है। और अगर 200 लीटर पानी में आप घोल तैयार कर रहे हैं जो कि एक एकड़ के लिए सफिशियंट है, तो 100 ग्राम emamectin benzoate को डाल करके आप अच्छे से मिक्स करें और फिर अपनी फसलों में स्प्रे करें। और इसके ड्यूरेशन की बात करें तो इसका ड्यूरेशन है सात से दस दिन तक। सात से दस दिन तक इसका असर आपकी फसलों में देखने को मिलता है। दोस्तों, इसी तरह की नॉलेजफुल जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस ज़रूर कर लीजिए। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और भी किसान दोस्तों तक शेयर करें। धन्यवाद।